मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज फिर हम अपने बी एल I S यानी कि B L I S zero two हमारा शुरू हो गया है और B L I S zero two में यानी कि unit number one lesson number one हम क्या कर चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं। आज हमें क्या करना है, इनके क्वेश्चन आंसर का देखने हैं और इसमें से आपको क्वेश्चन आपके library एग्ज़ाम में भी यानी कि librarian एग्ज़ाम में भी और आपके बी में भी एक क्वेश्चन ज़रूर आपको देखने को मिलेगा। एक से दो क्वेश्चन आपके ज़रूर देखने के मिलते हैं। तो आपको पता होना चाहिए, प्रबंधन के बारे में पता होना चाहिए, प्रबंधन को कहीं ना कहीं उसके को समझते हुए कहीं ना कहीं उसके लक्ष्य आपको बताने हुए, प्रबंधन के कार्य क्या हैं, प्रबंधन की कसौटियाँ क्या है, प्रबंधन के क्षेत्र क्या हैं, आपको प्रबंधन क्या आपका हेनरी फेवल के द्वारा कहीं ना कहीं आपको ये जो चीज़ें हैं तो ये सब चीज़ें आपको पता होना चाहिए। और इसमें से जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो आपको लिख के रख लेने हैं। जैसे आपने बी ली यानी कि B L I S zero one में क्या करा है, बारह चैप्टर थे, ठीक है। बारह चैप्टर के क्या है, चैप्टर वाइज आपने क्वेश्चन आपको मैंने बताए, सारे के सारे आपने बच्चों ने लिख के रख लिए होंगे। अब लिख के रख लिए हैं उसका क्या फ़ायदा हुआ, जैसे ही आपका क्या है एग्ज़ाम होंगे, एग्ज़ाम के टाइम पर आपको क्या है मदद मिलेगी, उनमें से पढ़िए। और आपके जो प्रैक्टिकल है, देखिए आपका जो बी एल I S यानी कि पहले सेमेस्टर में क्या है डी डी सी यू और आपका सी सी है, बहुत सी जगह यू डी सी है। तो D D C, U D C और सी सी के बारे में जो टाइटल्स हैं यानी कि जो उनके नंबर्स हैं वो आपको कहीं ना कहीं मैं एक तो बता दूंगा किस तरह से निकलना है, किस तरह से निकालने हैं, ठीक है। सबसे आसान है आपको मैं बताऊंगा डी डी सी में, क्योंकि डी डी सी में जो तीन नंबर हमें शुरुआत के निकालने हैं, अगर वो निकाल ले पॉइंट के बाद एक तीन नंबर और निकाल दो तो मतलब मैक्सिमम आपका नंबर बन आपके करीब तक पहुंच जाते हो, सेवेंटी परसेंट आप कवर कर लेते हो, ठीक है। उसके बाद आपका सी सी है, सी सी में थोड़ा सा हार्ड रहता है, सी सी के बारे में भी बता देंगे। और कहीं ना कहीं जो आपके प्रीवियस ईयर के जो टाइटल्स हैं उनको करवा कर आपको क्या है चीज़ें मुहैया करा देंगे, जिससे आपको क्या हो प्रैक्टिकल में आसानी रहे, जिससे आप सारे प्रैक्टिकल में अपने नंबर निकाल सको। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। आज की क्लास में क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करना है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है, क्योंकि जितने भी आपके असाइनमेंट है, आपके पी वाई क्यू हैं, आपके जो जितने भी सारे पी डी एफ हैं वो आपको भैया टेलीग्राम चैनल पर ही आपको मुहैया करा सकता हूँ। और एक चीज़ का ध्यान रखना, आपको ये वादा रहेगा हमारी तरफ से यानी parikshasahpati चैनल की तरफ से और चैनलों की तरह आपको फालतू की न्यूज़ टेलीग्राम पर नहीं मिलेगी, आपको देखने को मिलती है। यानी कि टेलीग्राम पे कब आपको कुछ भी यानी कि एक तरह से मिलना मिलता ही नहीं है। यानी कि और चैनल क्या करते हैं, रोज़ दस पी डी एफ बीस पी डी एफ डालते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा ये मानना है कि बच्चों को फालतू के पी डी एफ देने से अच्छा है जो काम के पी डी एफ हो, चाहे आप एक महीने में एक बार दो, चाहे आप दो महीने में एक बार दो, जो काम की चीज़ है वही देनी चाहिए। नहीं तो क्या है, एक तरह से बच्चा क्या है भाई, एक तो वो वैसे ही परेशान है, ठीक है, अपनी पढ़ाई को लेके, और उसे और परेशान करना नहीं चाहिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का क्या है टॉपिक, यानी कि आज हमारा क्या है lesson number unit number one, lesson number one, और आपका क्या है पुस्तकालय प्रबंधन के बारे में, यानी कि प्रबंधन का आपका चैप्टर प्रबंधन, ठीक है। प्रबंधन के चैप्टर में आज क्या है, हमें सबसे पहले आपको पता होना चाहिए क्वेश्चन जो आपसे सबसे पहले पूछा जाता है प्रबंधन के ऊपर, यानी कि प्रबंधन में आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, प्रबंधन से, यानी प्रबंधन से आप क्या समझते हैं। देखिए, प्रबंधन से आप क्या समझते हैं तथा इसके उद्देश्य और कार्य बताइए, ठीक है। तो ये क्या हो गया, कहीं ना कहीं आपका पूरा क्वेश्चन हो गया भाई। इसमें आपने क्या किया, प्रबंधन के बारे में बता दिया, प्रबंधन ये है, प्रबंधन ये है, इनके बारे में ये बता दिया। अब इसका प्रबंधन का उद्देश्य क्या है कि भाई उद्देश्य ये होता है कि प्रबंधन हम क्या करते हैं, इसके अनुसार लेके चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन यानी कि प्रबंधन का जो दूसरा क्वेश्चन आता है वो आता है यानी कि वैज्ञानिक प्रबंधन, यानी कि वैज्ञानिक वैज्ञानिक प्रबंधन से आप क्या समझते हैं। आप एज it is पूरा क्वेश्चन एज it is समझते हैं समझते हैं तथा इस का इसके इसके लिखिए, इसका छोड़ दीजिए, इसके उद्देश्य और कार्य बताइए, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं आपको पता होना चाहिए कि दोनों क्वेश्चन क्या है। वैज्ञानिक प्रबंधन, देखिए प्रबंधन क्या है, कला और विज्ञान है, तो क्या है विज्ञान का भी हमें लेके चलना है, कला का भी लेके चलना है। ऊपर वाले में आप लेके चल सकते हो, विज्ञान दोनों में आप क्या कर सकते हो भैया, प्रबंधन क्या है, कला और विज्ञान है, और इस तरह से इसके कार्य क्या है, उद्देश्य क्या है, ये क्या है, एक तरह से हमारे कार्य को सुव्यवस्थित रूप से लेके चलता है, कार्य को एक तरह से यानी कार्य प्रणाली को आसान कर देता है, कार्य सुव्यवस्थित रूप से हो जाता है, कार्य आसानी से हो जाता है। तो इसके क्या उद्देश्य हो गए, कार्य आपने बताने हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपको पता होना चाहिए। फिर आपसे पूछा जाता है कि प्रबंधन के क्षेत्र क्या हैं, क्या है, क्वेश्चन नंबर तीन, प्रबंधन के बारे में बताते हुए इसके क्षेत्र लिखिए। ये क्या हो गया, ये आपका इस तरह का तीसरा क्वेश्चन हो गया। तो कहीं ना कहीं आपको ये क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। देखिए आपकी जो किताब में है वो क्वेश्चन अलग है, ठीक है, और जो मैं लिखवा रहा हूँ वो क्वेश्चन अलग है, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो कहीं ना कहीं आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चन क्या है, अलग अलग पूछे जाते हैं, ठीक है। एक मिनट, चलिए, तो क्या है यानी कि उसमें question number four, question number four क्या है आपका, प्रबंधन से आप क्या समझते हैं। अब ये मत कहना कि आपने पहले क्वेश्चन लिखवाते हैं, आगे पढ़िए क्या लिखवा रहा हूँ मैं। प्रबंधन से आप क्या समझते हैं, समझते हैं तथा या या फिर इस तरह इसे छोड़ दीजिए, प्रबंधन इस तरह से आप छोड़ दीजिए। वैसे क्वेश्चन इसी तरह का आना है क्योंकि क्वेश्चन आपका इस तरह का ही आना, तो आपका लिखिए यहाँ प्रबंधन से आप क्या समझते हैं, क्या प्रबंधन के, ये लिखिए, इसे क्वेश्चन को हटाइए, प्रबंधन के बारे में बताते हुए P O S D C O R B के बारे में लिखिए, ठीक है। पोस्ट कॉर्प के बारे में लिखिए, और पोस्ट कॉर्प अलग से पूछा जा सकता है, छोटे क्वेश्चन में आपको दे देगा पोस्ट कॉर्प क्या है, तो आपको बताना है कि पोस्ट कॉर्प क्या है। प्रबंधन के बारे में बताते हुए यानी कि प्रबंधन का आपको बताना है, प्रबंधन ये है, प्रबंधन वो है, ठीक है। सेकंड पार्ट क्या है इसका, पोस्ट कॉर्प। पोस्ट कॉर्प के बारे में आपको क्या है पूरा विस्तार से क्या है, या फिर उसका पूरा की सारी चीज़ें लिख देनी है कि भैया पोस्ट कॉर्प इसने करा क्या है, और पोस्ट कॉर्प आप इस टाइम आया, पोस्ट कॉर्प के। और सबसे आसान बात देखिए, जब आपको क्या है पेज की बात आए, पेज आपका कवर करने की बात आए, तो पी अलग, एस ओ अलग, एस अलग, डी अलग, सी ओ अलग, आर अलग, एक लाइन में ऐसा खिचड़ी मत पका देना। जैसे कि मान के चलिए ये पेज है आपका, यानी कि ऊपर लिखना टाइटल देना, यानी कि क्वेश्चन का post P O S D C O R B, का का पूरा नाम नाम निम्न है। ठीक है, पी अलग एक लाइन में आ गया, ओ अलग, एस अलग, डी अलग, सी ओ अलग, आर अलग और बी अलग। ये आपकी कितनी लाइन गिर गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात लाइन गिर गई। यहाँ पर इससे क्या करना, एक एक लाइन, यानी कि इसके बारे में जो जो पी से प्लानिंग, ओ से ऑर्गेनाइजेशन, एस से स्टाफिंग, डी से क्या आपको सारी चीज़ें पता ही हैं। फिर क्या है, यहाँ तक बजटिंग तक आपको लिख देनी है इस तरह से। फिर क्या है, आपको सारा सारे बता देने कि पोस्ट कॉर भी ये करता है, ये करता है, तो ये सब चीज़ें आपको लेके चलनी है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, एक मिनट, एक, चलिए आगे देखते हैं। यानी पोस्ट कॉर्ब आपका समझ गया, प्रबंधन के, अब आपका प्रबंधन का क्षेत्र के बारे में आपसे पूछ लिया जाएगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपका आ जाता है प्रबंधन के क्षेत्र। ठीक है, प्रबंधन के क्षेत्र के बारे में आपसे पूछ लिया जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं पता होना चाहिए। एक क्वेश्चन आता है हेनरी फेयोल का, याद रखना, हेनरी फेयोल याद आ, आ गया मेरे याद, हेनरी, जिसे हम क्या कहते हैं, हेनरी फियोल, फियोल, ठीक है, हेनरी फियोल, याद करना, हेनरी फियोल नाम है इसका। हेनरी फेयोल एक तरह से कहते ही हैं जब हम क्या करते हैं, जब पढ़ते हैं, जैसे आपका क्या करते हैं, क्योंकि इससे जिससे जल्दी याद हो जाए। जैसे आप क्या करते हो, अपने दोस्त का नाम अलग रख लेते हो ना, इसी तरह का है library या फिर किसी भी किताब में आपको पढ़ने के लिए आसानी तरह से पढ़ने के लिए या आसानी से याद होने के लिए उसका कोई अलग नाम रख लो। ठीक है, यह एक तरह की ट्रिक होती है। क्या है, किसी भी एग्ज़ाम के लिए ट्रिक है कि भाई हेनरी हेनरी याद कर लो, हेनरी फ्योल याद कर लो, हेनरी फैमिली याद कर लो, हेनरी कुछ भी याद कर लो, भाई सीधे सीधे आपको क्या है याद करके अपना नाम क्या है वहाँ पे चेप देना है, यानी कि आपके पेपर में लिख देना है। ठीक है, तो ये क्या है, हेनरी फेयोल द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों के बारे में, यानी हेनरी फेयोल के सिद्धांतों के बारे में लिखिए। तो ये क्या हो गया, पूरा का पूरा क्वेश्चन हो गया। हेनरी फेयोल के बारे में थोड़ा सा बता दिया आपने, हेनरी फेयोल के सिद्धांतों के बारे में बता दिया। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, तो ये था आज के चैप्टरों के सारे के सारे क्वेश्चन, और इन सारे सारे क्वेश्चनों को आपने क्या है लिख के रख लेना है। आपको क्या है एग्जाम में इनसे क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। ठीक है, चाहे आप इस चीज़ को कवर कर लीजिए। ठीक है, चलिए आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें। Thank you.